हेलो दोस्तों, welcome back to the second lecture of Mannich reaction. तो आज हम लोग Mannich Reaction में क्या पढ़ेंगे? Mannich Reaction में आज हम HETEROCYCLIC कंपाउंड में Mannich Reaction पढ़ेंगे। ओके, और फिर हम कुछ क्या करेंगे, हम कुछ प्रॉब्लम्स लगाएंगे जो नेट, गेट और IIT-JAMM में पूछी गई हैं। तो देखिए, अब हम Mannich Reaction HETEROCYCLIC compound पर पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम HETEROCYCLIC कंपाउंड, एक वेल नोन HETEROCYCLIC कंपाउंड है, उसका नाम क्या है? indole. अब देखिए, ये indole हमारा जहां पे बेंजीन फ्यूज्ड होती है किससे? pyrrole रिंग से। तो ये क्या है, ये देखिए, ये आपका pyrrole रिंग है और ये क्या है, बेंजीन रिंग। ठीक है, अब ये बेंजीन रिंग है। अब ये क्या है, दोनों बेंजीन है, इसका नाम बेंजोन indole होता है, इसका दूसरा नाम भी क्या होता है, बेंजो pyrrole. अब इसके ऊपर हम क्या लगाएंगे, Mannich Reaction. क्या? Mannich Reaction. Mannich Reaction में हमारी कंडीशन क्या होती है, कोई भी हम क्या लेंगे, फॉर्मेल्डिहाइड। फॉर्मेल्डिहाइड को किसी एसिड की प्रेजेंस में, इन द प्रेजेंस ऑफ कोई भी एमीन, एमीन क्या हो सकती है आपकी प्राइमरी या सेकेंडरी, और हमारा एक प्रोडक्ट पी बनता है। यही Mannich Reaction हुई है जो कल हमने लेक्चर में डिस्कस किया। ठीक है, अब इसमें देखिए, अब क्या है, ये आपका एक एरोमेटिक कंपाउंड है। एरोमेटिक कंपाउंड होने के साथ साथ कैसा है, ये आपका एरोमेटिक, एरोमेटिक कंपाउंड है। एरोमेटिक के साथ साथ ये क्या है, एरोमेटिक के साथ ये आपका एक इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज हो गई। इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज हो गई मतलब ये क्या हो गया, एक न्यूक्लियोफाइल। तो Mannich Reaction में जो हमारा अभी तक हमने जो पढ़ा वो क्या बनता है, एक एशियन मोजर साल्ट बनता है। वो क्या होता है, इलेक्ट्रोफाइल। मतलब इसमें इलेक्-, ये इलेक्ट्रोफाइल जनरेट करेगा, ये न्यूक्लियोफाइल होगा, तो दोनों क्या करेंगे, आपस में रिएक्ट कर जाएंगे। तो कैसे रिएक्ट करेंगे, तो आइए हम देखते हैं। <clears throat> ओके, इतना समझ गए। अब ध्यान से देखिए, अगर हम indole के स्ट्रक्चर की बात करें, ध्यान से देखिए, ये कितने मेंबर रिंग है, सिक्स मेंबर। ये कैसी है, फाइव मेंबर रिंग। और अभी तक ये सभी पता है कि जो ना, इसका नाइट्रोजन पे जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है वो क्या होता है, डीलोकलाइज होता है पूरे सिस्टम में। तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से एग्जिस्ट करेगा।
इसने इलेक्ट्रॉन दिया तो यहाँ पे प्लस चार्ज, ये क्या हो गया यहाँ पे, और नेगेटिव चार्ज कहाँ पे एग्जिस्ट करेगा, यहाँ पे एक एच रहेगा और नेगेटिव चार्ज हमारा कुछ इस सिस्टम पे एग्जिस्ट करेगा। तो ये क्या बन गया हमारा एक न्यूक्लियोफाइल। और ये हमारी पहली पोजीशन, ये दूसरी पोजीशन और ये हमारी तीसरी पोजीशन। अब यहाँ पे कोई भी इलेक्ट्रोफाइल आएगा वो क्या करेगा, यहाँ पे आके अटैक हो जाएगा। फिर क्या होगा, लास्ट में माइनस एच प्लस क्या होगा, ये यहाँ से ऐसे लीव कर जाएगा और हमारा, ठीक है, ध्यान से देखिए अब ये हमारी तीसरी पोजीशन है। तो जो indole में जो इलेक्ट्रोफाइल का जो अटैक होता है वो कहाँ पे होता है, थर्ड पोजीशन पे। अब वो थर्ड पोजीशन पे होता है। एक ये तरीका है कि हम रिजोनेंस से इसकी स्टेबिलिटी, रिजोनेंस से देख लेते हैं कि मतलब कौन सा ज़्यादा स्टेबल होगा, किस पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होगी, उसी हिसाब से इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेंगे। एक दूसरा तरीका भी है, तो अगर हम indole की बात करें, ध्यान से देखिए, ये बहुत ईजी होता है, ये आपका शॉर्ट ट्रिक हो जाएगा। देखिए कभी भी देखिए, अब यहाँ पे देखिए ये सिक्स मेंबर रिंग है, तो इसमें कितने हैं, one two three six pi electron, और कितने कार्बन हैं, सिक्स एटम्स हैं, ठीक, सिक्स एटम है। तो electron density, electron density per atom, यानी पर एटम कौन सा है आपका कार्बन, कितनी होगी, सिक्स बाई सिक्स यानी वन पॉइंट जीरो। एक ये तरीका। अब देखिए, अब इस, इसकी बात करें, किसकी बात करें, इस स्ट्रक्चर की बात करें, तो यहाँ पे एटम्स कितने हैं, सिक्स, और पाई इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, देखो दो ये, दो चार और ये दो छः, ठीक है। अब ये छह इलेक्ट्रॉन हुए। अब क्या करेंगे, अब ध्यान से देखिए, अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी पर एटम कितनी हुई, सिक्स इलेक्ट्रॉन, कितना है, पांच एटम, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कितनी हो गई, वन पॉइंट टू, यानी बेंजीन रिंग से ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी किस पे है, pyrrole रिंग में, यानी pyrrole रिंग में ही हमारा क्या करेगा, इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा। और रेजोनेंस से देख लिया वो कौन से पोजीशन पे अटैक करेगा, वो थर्ड पोजीशन पे अटैक करेगा। इतनी बात समझ गए। तो अब देखिए, अब हम इसमें Mannich Reaction पढ़ते हैं, यानी आपका जो भी इलेक्ट्रोफाइल आएगा वो आपके इस थर्ड पोजीशन पे अटैक करेगा। ओके, आइए चलो देखते हैं, ले लीजिए स्क्रीनशॉट।
तो देखिए जैसे Mannich Reaction की अगर हम बात करें तो मान लीजिए हमने यहाँ पे indole ले लिया, क्या indole, ये indole, और साथ में हमने इसकी रिएक्शन करा दी किससे, कल फॉर्मेल्डिहाइड से कराया था, और चलिए आज हमने कोई भी सेकेंडरी एमीन और इसको H की प्रेजेंस में ट्रीट कर दिया, तो प्रोडक्ट क्या बनेगा। बस सिंपल हम आज ट्रिक से करेंगे। तो कल ध्यान से देखिए, ये आपस में मिलके क्या बनाते थे, इमीनियम साल्ट। अब ये इमीनियम सॉल्ट बनाएंगे, कैसा बनता है iminium salt, C H two N C H three C H three plus. चलिए मान लीजिए हमने यहाँ पे सी एल माइनस ले लिया। अब क्या हुआ, अब देखिए, अब इसकी अगर हम बात करें तो ये कुछ इस तरह से एग्जिस्ट करेगा, C H two plus N, ये क्या हो जाएगा C H three C H three. यही हमारा क्या होता था, इलेक्ट्रोफाइल। अब ये इलेक्ट्रोफाइल सिंपल कहाँ पे अटैक करेगा, इसके थर्ड पोजीशन पे। तो अगर हम स्ट्रक्चर डायरेक्ट लिखना चाहें, ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे तो क्या बनाएंगे, ध्यान से देखिए, देखिए हमारा क्या होगा, यही प्रोडक्ट होगा। ये हमने ट्रिक से कर दिया, जो कल मैंने आपको ट्रिक बताई थी। क्या बताया था, जहां पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी वहां पे ये क्या होना है, ये, ये कहां से आता है, फ्रॉम फॉर्मेल्डिहाइड, और ये कहां से आता है, फ्रॉम एमीन। बस सिंपल ट्रिक से कर लीजिए। अगर आप लोग मैकेनिज्म करना चाहते हैं तो आप मैकेनिज्म से भी लिख सकते हैं, आपका आंसर क्या आएगा, सेम आएगा। यही हमारा क्या है, अल्टीमेटली प्रोडक्ट है। समझ गए? तो मतलब अगर indole में बात करें या बेंजोपायरॉल की बात करें तो इलेक्ट्रोफाइल कहाँ पे अटैक करता है, थर्ड पोजीशन पे, यानी Mannich Reaction का जो इमीनियम सॉल्ट है वो भी क्या है, एक इलेक्ट्रोफाइल, तो वो कहाँ पे अटैक करेगा, थर्ड पोजीशन पे, और हमारा प्रोडक्ट बन जाएगा। हमेशा मैकेनिज्म से बनाइए और साथ में अगर मैकेनिज्म सीख गए तो आपकी ट्रिक क्या हो जाएगी, ट्रिक से भी बना लेंगे। ओके, मैं इसको रब कर रहा। ओके, चलो मूव करते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरह। तो देखिए मान लीजिए मैंने आपको एक ऐसा पिरिडीन दे दिया, क्या दे दिया, पिरिडीन का कोई एक डेरिवेटिव दे दिया, और वो पिरिडीन का डेरिवेटिव आपका क्या है, टू मिथाइल पिरिडीन। क्या नाम है इसका, तो देखिए वन पोजीशन ये, तो इसका नाम है टू मिथाइल पिरिडीन। अब इसके ऊपर क्या किया हमने, इसके ऊपर हमने क्या लगा दी, Mannich Reaction.
जैसे कि हमने क्या कर लिया, H प्लस साथ में फॉर्मेल्डिहाइड और साथ में हमने सी टू एच फाइव क्या ले लिया, एन एच, यानी हमने क्या ले लिया, एक सेकेंडरी एमीन ले लिया। अब क्या रिएक्शन होगी और कैसे रिएक्शन होगी, तो इसकी हम बात करें तो ध्यान से देखिए, हमने यहाँ पे Mannich Reaction में क्या लेते हैं, एक एसिड लेते हैं। क्या है एसिड? एसिड एक क्या है, एक इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट स्पीसीज, यानी वो इलेक्ट्रोफाइल हुआ, तो वो क्या करेगा, वो किसी न्यूक्लियोफाइल से अटैक रिएक्ट करेगा। तो देखिए अगर हम पिरिडीन के स्ट्रक्चर की बात करें, किसकी बात करें, पिरिडीन की, तो देखिए इस नाइट्रोजन के पास क्या होता है, नाइट्रोजन के पास क्या है, ये क्या है आपके लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ये क्या होता है, पिरिडीन एक अच्छा बेस होता है, ये किसी भी इलेक्ट्रोफाइल को क्या करेगा, डोनेट कर देगा। तो हम जो यहाँ पे एसिड लेते हैं, यानी वो क्या लेते हैं, H प्लस, इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल, इसने इसको क्या किया, इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया, और कुछ हमारा इस तरह का। अब ध्यान से देखिए, ये नाइट्रोजन क्या हो गया, पॉजिटिव चार्ज, यानी ये इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट हो गया। अब ये इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट हो गया तो क्या करेगा, ये अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, रिंग के अपनी तरफ खींचेगा। तो क्या करेगा, ये माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, ये माइनस आई इफेक्ट शो करेगा। तो ध्यान से देखिए, इसने इलेक्ट्रॉन यहाँ पे वापस खींच लिए अपनी तरफ, विड्रॉ कर लिए, तो ये क्या हो गया, H, यहाँ पे चार्ज देखिए, ये आपका सी एच टू, ये आपका H, इस सिस्टम पे क्या चार्ज आया, प्लस चार्ज, ठीक। अब ध्यान से देखिए, ये प्लस चार्ज हो गया, ये भी क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट, तो ये क्या करेगा, ये यहां से क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन निकाल लेगा। तो आपका ये कुछ इस तरह से एग्जिस्ट करेगा, इस फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। तो N, ये H और ये डबल बॉन्ड सी एच टू, हमारा ये इंटरमीडिएट बना। अब ये इंटरमीडिएट कैसे रिएक्ट करेगा तो देखते हैं। अब देखिए, अब इसके ऊपर Mannich Reaction, ये हमारा एक न्यूक्लियोफाइल क्या हो गया, न्यूक्लियोफाइल हमारा जनरेट हो गया। अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो ये कैसे एग्जिस्ट करेगा, ध्यान से देखिए क्या करेगा, यहां से देखिए, इसके पास लोन ये है तो ये क्या करेगा, ये लोन पेयर इलेक्ट्रॉन इसको देगा और ये इस तरह से एग्जिस्ट करेगा। तो ये अब देखिए यहाँ पे नाइट्रोजन पे प्लस चार्ज और आपका सी एच टू माइनस, ये सी एच टू माइनस है, तो यानी ये क्या है हमारा एक न्यूक्लियोफाइल हमने जनरेट कर लिया। अब ये क्या है, न्यूक्लियोफाइल हो गया, किससे रिएक्ट कर जाएगा, हमारे इलेक्ट्रोफाइल से। और Mannich Reaction में हमारा इलेक्ट्रोफाइल क्या है, इमीनियम सॉल्ट। तो आइए देखते हैं।
जैसे कि अभी हमारा न्यूक्लियोफाइल जनरेट, तो हम इसमें जो हमने वो लिया है फॉर्मेल्डिहाइड लिया है और N C two S five secondary amine थी, ये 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 आपस में एच प्लस की प्रेजेंस में क्या बनाते हैं, इमीनियम सॉल्ट। हम आपको बता के बताएंगे नहीं, ये हम आपको बता चुके हैं। ठीक, ये इमीनियम सॉल्ट और ये क्या हो गया, एक इलेक्ट्रोफाइल, ये इलेक्ट्रोफाइल हो गया। ये क्या करेगा, ये न्यूक्लियोफाइल इस सेंटर पे अटैक करेगा और कुछ इस तरह का देखो C H two, C H two, यहाँ पे एटी, यहाँ पे एटी, फिर क्या होगा लास्ट में, अब ये क्या होगा, यहाँ पे माइनस एच प्लस निकल जाएगा और हमारा प्रोडक्ट हमारा कुछ प्रोडक्ट इस तरह बनेगा। यही हमारा क्या है, मैनिच प्रोडक्ट। बस आपको अगर आपने न्यूक्लियोफाइल जनरेट कर लिया, कहाँ पे जनरेट करेगा, बस सिंपल ट्रिक से आपको क्या करना है। देखिए अगर ट्रिक की बात करें तो C H two minus nucleophile, ठीक है। अब क्या करना था, फॉर्मेल्डिहाइड का इसके बगल में सी एच टू जोड़ना था, हमने सी एच टू जोड़ दिया। और एमीन का क्या जोड़ना होता है, एन, एक एमीन से एक एच हटा के आपका बस केवल एन ई टी ई टी जोड़ना होता है, तो उससे भी आपका ये प्रोडक्ट बन गया। तो चलिए देखिए अब हम क्या करेंगे, हम उसमें प्रॉब्लम करवाएंगे HETEROCYCLIC कंपाउंड के, उसी में हम आपको उसका जो रीजन होगा बता देंगे। तो ये एक बात क्वेश्चन ये पूछा गया नेट में, फोर मार्क्स का था ये क्वेश्चन। अभी फोर मार्क्स कैरी कर रहा था, यानी आसान क्वेश्चन नहीं होगा, मतलब थोड़ा टफ होगा। तो अब क्या है, क्वेश्चन कुछ इस तरह का था, यहाँ पे उन्होंने मिथाइल लगा दिया ये इस तरह, और फिर इसको ट्रीट करवा दिया सी एच टू ओ और ठीक, इसने उन्होंने ए बनाया। हम ऑप्शन नहीं लिखेंगे, बस केवल आपको बताएंगे। और उसके बाद, इसके बाद उन्होंने इससे फिर से ट्रीट करवाया किससे, मिथाइल आयोडाइड से, जो मैं कल करवा चुका हूं। और फिर थर्ड रिएजेंट यूज किया उन्होंने सोडियम साइनाइड, और प्रोडक्ट उन्होंने ए और बी पूछ लिए। तो आपको चार ऑप्शन दिए हुए थे, तो बस आपको क्या करना था, पहचानना था। समझ गए कैसे करना है। तो देखिए ये क्या है आपका, pyrrole, ठीक। तो यही हमारा यहाँ पे क्या करेगा, ये हमारा न्यूक्लियोफाइल जनरेट करेगा, क्योंकि ये हमारी इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज हुई। तो अगर हम बात करें pyrrole की, सिंपल हम pyrrole की बात करें, pyrrole की बात करें तो यहाँ पे जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन सबको पता है कि यहाँ पे क्या होता है, कुछ इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, तो ये कैसा हो जाता है, six pi electron aromatic compound, ठीक है। फिर इसके हम रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर अगर हम बनाएं तो ध्यान से देखिए, पहली बार क्या हुआ, ध्यान से देखिए, पहले इसने lone pair of electron donate किया तो यहाँ पे माइनस चार्ज, यहाँ पे एच, ये प्लस, और देखिए यहाँ पे क्या हुआ, ये माइनस चार्ज हुआ, फिर ये बाई बॉन्ड इधर मूव करके जाएगा तो यहाँ पे क्या चार्ज आ जाएगा, ये न्यूट्रलाइज हो जाएगा, और यहाँ पे चार्ज माइनस और कुछ इस तरह का बॉन्ड बन जाएगा, और साथ में कुछ इस तरह से। हम डिटेल नहीं बताएंगे इसका मतलब कैसे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल पिक्चर होता है। अब क्या होगा, अब ये पाई बॉन्ड क्या करेगा, इस तरफ मूव करेगा और आपका रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से बनेगा। तो यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे माइनस। तो देखिए यहाँ पे pyrrole में, pyrrole में जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मैक्सिमम है वो कौन सी पोजीशन है, सेकेंड पोजीशन पे। अब pyrrole की डेंसिटी सेकेंड पोजीशन पे क्या है, ज्यादा है, यानी हमारा यहीं पे इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा। तो इलेक्ट्रोफाइल कहाँ पे अटैक करेगा, ऑलवेज एट सेकेंड पोजीशन। बस इतना समझ गए, तो आइए करते हैं। ओके, तो देखिए अब हमने क्या किया, हमने न्यूक्लियोफाइल जनरेट कर लिया। न्यूक्लियोफाइल हमने कैसा जनरेट किया, इस तरह का, इस तरह का न्यूक्लियोफाइल जनरेट किया। तो देखिए हमारा एग्जाम जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसमें क्या दिया है, बस इस pyrrole की जगह, इस pyrrole की जगह इन्होंने क्या कर दिया, वो लगा दिया आपका N C H three plus, ये भी क्या करेगा, इसी फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, इस फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। अब देखिए जो आपको इलेक्ट्रोफाइल जनरेट करना है, हमारा इलेक्ट्रोफाइल क्या जनरेट होगा, देखिए ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, C H two O plus N, secondary amine दी हुई है, वही कैसी मिथाइल वाली। अब क्या होगा, अगर सेकेंडरी दी है तो ठीक, कुछ भी अगर आर कुछ भी दिया, कुछ भी लगा लीजिए आर, तो ये क्या होगा, एच प्लस की प्रेजेंस में क्या बनाता है, एमीनियम सॉल्ट। आप एमीनियम सॉल्ट खटाक से बना लीजिए, क्या करेगा, अब ध्यान से देखिए, ये न्यूक्लियोफाइल किस पे अटैक करेगा, इस तरफ से, ठीक। आपका प्रोडक्ट क्या बनेगा, यहाँ पे प्लस, ये ऐसे, ये H, ये सी एच टू, ये N, ये सी एच थ्री और ये कुछ इस तरह का एग्जिस्ट करेगा। अब क्या होगा, कंपाउंड या अनस्टेबल है क्योंकि कंपाउंड की एरोमेटिसिटी लॉस हो गई। अब एरोमेटिसिटी लॉस हो गई तो क्या करेगा भैया, कंपाउंड कहेगा भैया हम तो खत्म हो रहे हैं, अब क्या करिए, हमें वापस करिए। तो क्या करेगा, कंपाउंड एरोमेटाइज हो जाएगा, कंपाउंड एरोमेटाइज हो जाएगा। देखिए चाहे मनुष्य हो, ठीक है, चाहे वो कंपाउंड हो, कोई भी अपनी एग्जिस्टेंस लॉस नहीं करना चाहता है, यानी वो स्टेबल होना चाहता है। अब स्टेबिलिटी के लिए क्या करेगा, ये कंपाउंड एरोमेटाइज होगा और माइनस एच प्लस निकल जाएगा और ये कुछ ऐसे एग्जिस्ट करेगा, एन सी एच थ्री और ये आपका C H two N C H three. यही हमारा प्रोडक्ट क्या है, ए प्रोडक्ट हमने बना लिया। तो ए प्रोडक्ट बना लिया, समझ गए। तो आप मूव करते हैं प्रोडक्ट बी की तरफ, ठीक है, प्रोडक्ट बी की तरफ। देखिए अगर हम आप मैकेनिज्म सीख गए, मैकेनिज्म सीख गए, Mannich का प्रोडक्ट अब मैं बता दूं दस सेकेंड में बन जाएगा। क्या, दस सेकेंड में। आप बस इमीनियम सॉल्ट जनरेट करिए और ट्रिक से आप क्या करिए, बना लीजिए। लेकिन मैकेनिज्म आपको आनी चाहिए, ट्रिक ऐसे नहीं आती है, ट्रिक मैकेनिज्म के थ्रू आती है। अब देखिए, अब इसके ऊपर उन्होंने क्या किया, ध्यान से देखिए, इसके ऊपर उन्होंने अगली बार मिथाइल आयोडाइड का क्या किया, यूज किया, मिथाइल आयोडाइड। तो मिथाइल आयोडाइड ये क्या है आपकी टर्सरी एमीन, ये क्या है मिथाइल आयोडाइड। तो ये दोनों मिलके क्या बनाएंगे, क्वाटरनरी अमोनियम साल्ट बनाएंगे। क्या बनाएंगे, क्वाटरनरी अमोनियम साल्ट। और वो साल्ट कुछ किस तरह ऐसा रहेगा, ठीक है, इस तरह का। अब क्या करेगा, ये क्या हो जाता है आपका गुड लिविंग ग्रुप। क्या हो जाता है, गुड, अच्छा लड़का है, तुरंत भाग गया क्लास से, समझ गए, जैसे घंटी बजी नहीं वैसे क्या हो गया, क्लास से भाग गया, है ना। अच्छी बात है ना क्लास से भागना, सबने बंक किया होगा तो वो भी कर, हम भी बंक करेंगे। तो देखिए अब क्या करेगा, ये एलिमिनेट करेगा E one C B mechanism के थ्रू। देखिए अब क्या करेगा, यहां से देखिए लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन ये इस तरफ आएगा, ये इस तरह से कुछ कहानी और कुछ इस तरह से, और ये यहाँ पे ऐसे निकल जाएगा। देखिए यहाँ पे माइनस, ये प्लस, दोनों क्या करेंगे, बॉन्ड बना लेंगे। कल क्या बेस की प्रेजेंस में हो रहा था, वहां पे हम न्यूक्लियोफाइल से प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट करके न्यूक्लियोफाइल जनरेट कर रहे थे। यहाँ पे already lone pair of electron है, वो एज ए न्यूक्लियोफाइल अटैक, मतलब एज ए न्यूक्लियोफाइल वर्क कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पे बेस की कोई जरूरत नहीं पड़ी। अगर अगर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन ना होता, मान लीजिए इसको निकालना होता तो ठीक है, तो क्या होना, हमें बेस यूज करना होना चाहिए था। वो सिल्वर का भी कोई हाइड्रोक्साइड साल्ट हो सकता था, या टॉलेंस रीजेंट या सोडियम हाइड्रोक्साइड, कोई भी बेस हो सकता है। बात समझ गए। अब क्या होगा, ये यहाँ से निकल गया, यानी टर्सरी एमीन हमारी क्या कर गई, लीव कर गई। इस रिएक्शन से टर्सरी एमीन हमारी निकल गई। और देखिए अब क्या हमारे कंपाउंड की एग्जिस्टेंस कैसी होगी, एन सी एच थ्री। अब देखिए यहाँ पे प्लस आ जाएगा, नया बॉन्ड कहाँ पे जनरेट होगा, यहाँ पे एक, यहाँ पे, और ये क्या बन जाएगा, देखिए कल की अगर प्रॉब्लम याद करो, कल की जब मैंने आपको लास्ट में प्रॉब्लम पढ़ाई थी, यानी पहले लेक्चर में जब पढ़ाई थी, तो ध्यान से देखिए उसमें आपको ऐसे हो रहा था, ठीक है। अब क्या करना है, अब हमें इसमें सोडियम साइनाइड का रोल देखना है। तो सोडियम साइनाइड का रोल कैसे देखेंगे, देखिए सोडियम साइनाइड किस फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, Na प्लस और सी एन माइनस। तो सी एन माइनस हमारा यहाँ पे क्या हो गया, एक न्यूक्लियोफाइल, ठीक है। अभी न्यूक्लियोफाइल अगर मैं आपको माइकल एडिशन पढ़ा दिया होता, या मतलब आप माइकल एडिशन के बारे में जानते हैं, तो यहाँ पे सिंपल एक माइकल एडिशन टाइप का होगा। देखिए न्यूक्लियोफाइल आपका सी एन है, तो कहाँ पे अटैक करेगा, एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर पे, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी। तो ध्यान से देखिए ये वाला, अब कंपाउंड तो आपका एरोमेटाइज नहीं है, यानी अनस्टेबल हो गया, तो कंपाउंड क्या कहेगा, भैया स्टेबिलिटी लानी है। तो देखिए ये कंपाउंड एरोमेटाइज होगा कुछ इस तरह से, इस तरह से, तो कंपाउंड तो एरोमेटाइज हो गया, लेकिन साथ में प्लस चार्ज कहाँ पे एग्जिस्ट करेगा, यहाँ पे सी एच टू पे प्लस चार्ज एग्जिस्ट करेगा, और ये चुपचाप भैया आके इस पे क्या करेंगे, अटैक कर देंगे, और आपका न्यूक्लियस ध्यान से देखिए C S three, C S three और ये आपका, सॉरी ये सी एन होगा ना, सी एन, यही हमारा क्या है, एक प्रोडक्ट है, यही हमारा करेक्ट ऑप्शन था। अब देखिए फोर मार्क्स का क्वेश्चन है, पहली बात फोर मार्क्स का क्वेश्चन है, तो आपको क्या होना चाहिए, आपके सारे कॉन्सेप्ट, कितनी रिएक्शन साथ में लग गई। देखिए पहले Mannich reaction, Mannich reaction के बाद वही E one C B elimination जो मैंने आपको कल पढ़ाया, वो हमेशा Mannich reaction अगर आई है तो 99% क्या होता है, वो कुछ आपका एलिमिनेशन तो करवाते ही हैं। अब क्या है, और लास्ट में जब आपका एलिमिनेशन हुआ तो कुछ अल्फा बीटा टाइप अनसेचुरेटेड बन गया, जैसे कि कल बना था, आज भी बिल्कुल सेम ऐसे ही है। अब क्या करेगा, इसके ऊपर साइनाइड का रोल हो गया। तो क्वेश्चन टफ था और थोड़ा टाइम टेकिंग था, अगर आपको मैकेनिज्म और ट्रिक आती तो आप क्या करेंगे, उसको सॉल्व कर ले जाएंगे। ओके।